अबिमन्यू को बच्चा समझ कर उसके सवाल का कुछ जवाब ही नहीं देती है, बस अपने कदम आगे बढ़ाती रहती है कार्तिक पुझारे भी कुछ पूछना इस वक्त मुनासिब नहीं समझते हैं, वो तो खुद अरबिंदों से जल से जल मिलना चाहते हैं, इसलिए अपने कदम आगे बढ़ाते रहते हैं सब लोग मतुमिता के पीछे पीछे अपने कदम आके बढ़ाई रहे थे कि तभी दर्वाजा ठोकने की आवाज जिस कमरे से सुनाई दे रही थी, वो कमरा नजर आने लग जाता है उस कमरे के दर्वाजे के पास से बस दर्वाजा ठोकने की आवाज सुनाई नहीं देती है, बलकि किसी के चिलाने की आवाज भी सुनाई देने लग जाती है एक भारी डरावनी आवाज सुनाई देती है बाहर निकालो मुझे, जाने दो मुझे यहां से दर्वाजा ठोकने के साथ-साथ बार-बार किसी की डरावनी आवाज सुनाई देती रहती है जब मदुमिता के कानों तक वो आवाज पहुँचती है तो वो डर के मारे कापने लग जाती है और जहांपर खड़ी हुई थी वहीं पर रुख जाती है मदुमिता के कपकपाते हाथ पेरों को देख कर उसके अंदर के डर को साफ मैसूस किया जा सकता था कार्टिक पुजारी मदुमिता से कहते हैं क्या हो आ मदुमिता तुम रुक क्यों गई आके बढ़ो मदुमिता घबराते हुए कहती है नहीं नहीं पुझारी जी मैं उसके पास तक नहीं जाना चाहती वो पागल हो किया है उसने मुझे कुछ कर दिया तो कार्तिक पुझारी मधुमिता को बड़े प्यार से समझाते हुवे कहते है कोई तुमें कुछ नहीं करेगा मधुमिता तुम ये बात कैसे बूल रही हो कि मैं तुम्हारे साथ हूँ कोई बुरी शक्ती तुम्हें छू तक नहीं सकती है मधुमिता घबराते हुवे कहती है नहीं नहीं पुझारी जी मैं तो नहीं जाने वाली उसके पास अब तो मुझे उसकी परचाई से भी डर लगने लगया है आप ही जाईए उसके पास इतना कहकर मधुमिता पीछे पलटती है और वहां से जाने लग जाती है वो कार्तिक पुझारी को से रोकने तक का मौका नहीं देती है वो इतनी तेजी में वहां से भागती है कार्तिक पुझारी खुदी सामने आते हैं और उस दर्वाजे की तरफ जाने लग जाते है अभिमन्यो और सरस भी उनके पीछे जाने लग जाते है कार्तिक पुझारी जैसे ही उस दर्वाजे के पास पहुँचते हैं दर्वाजा ठोकने और जो डरावनी आवाज सुनाई दे रही थी वो सुनाई देनी बंद हो जाती है जैसे उनके वहाँ पर आने की आहट किसी को महसूस हो गई हो और वो खुद चुप हो गया हो कमरे के अंदर एकदम से सन्नाटा चा जाता है कार्तिक पुजारी दर्वाजा खोलने के लिए अपना हाथ आगे बढ़ाते ही है कि तभी वो देखते हैं कि दर्वाजे पर एक बड़ा सा ताला लगा हुआ था कार्तिक पुजारी सरस की तरव देखते हुवे कहते हैं इस पर तो ताला लगा हुआ है सरस सरस कार्तिक पुजारी के आगे आते हुवे कहता है ये मैंने ही लगाया पुजारी जी ये सोचकर कि अर्बिंदो फिर से भाग न जाए कार्तिक पुजारी सरस से कुछ और पूछते उससे पहले ही सरस अपनी जेब से चाबे निकालता है और अगले इपल वो ताला खोल देता है ताला खोलते ही सरस कुछ कदम पीछे हट जाता है सरस डरते हुवे कहता है आप ही जाए अंदर पुजारी जी मैं भी उसके पास नहीं जाने वाला कार्तिक पुजारी सरस से कुछ नहीं कहते हैं वो दर्वाजे की तरफ देखते हैं और अपना हाथ आगे बढ़ा कर उसे धक्का दे देते हैं। दर्वाजे करकर आती हुई आवाज के साथ खुल जाता है। कमरे के अंदर अंधेरा चाय हुआ था। इतना जादा अंधेरा के कुछ नजरी नहीं आ रहा था पर कार्टिक पुजारी बिना डरे कमरे के अंदर अपने कदम आगे बढ़ाने लग जाते हैं। अभिमन्यू भी उनके पीछे कमरे के अंदर खुस जाता है। सरस दर्वाजे पर ही खड़ा रहता है। वो अंदर नहीं जाता है। कमरे के अंदर इतना जादा अंधेरा चाय हुआ होता है कि कार्टिक पुजारी और अभिमन्यू को कुछ नजर ही नहीं आता है। अभिमन्यू कार्टिक पुजारी से कहता है। मैं लाल्टिन लेकर आता हूं गुरुजी। कार्थिक पुजारी अभी मन्यू को रोबते हुवे कहते हैं। उसकी कोई जरुरत नहीं है अभी मन्यू बेटा। कुछ सवालों के जवाब अंधेरे में ही मिलते हैं। अभी मन्यू वही पर रुख जाता है। कार्थिक पुजारी अंधेरे में ही देखने की कोशिश करने लग जाते हैं। कार्थिक पुजारी कमरे के अंदर अपने कदम आगे बढ़ाते हुए कहते हैं। अर्बिंदो बेटा। अर्बिंदो चैटर जी का कोई जवाब नहीं आता है। कमरी के अंदर कार्थिक पुजारी की आवाज ही गुंचती रहती है। अभी मन्यू भी डरा हुआ रहता है पर कार्थिक पुजारी को देखकर उसे होसला मिलता है और वो उनके पीछे-पीछे अपने कदम बढ़ाते जाता है। कार्थिक पुझारी फिर बोल पढ़ते हैं, तुम कहा हो अरबिन्दो बेटा, देखो तुमसे कौन मिलने आये है, पिछली बार हमारी मुलाकात हुई थी न और मैंने कहा भी था कि मैं तुमसे मिलने के लिए जरूर आउंगा, देखो मैं तुमसे मिलने के लिए आगया, कार्तिक पुजारी फिर अर्बिंदो को पुकारते हुए कहते हैं अर्बिंदो बेटा अर्बिंदो बेटा कहा हो तुम कार्तिक पुजारी ने इस बार इतना कहा ही था कि तभी उने कमरे के अंदर एक हलचल सुनाई देती है वो हलचल जो ना ही अभिमन्यू की होती है और ना लग जाता है वो आवाज किसी बच्चे की तो बिल्कुल भी नहीं लग रही थी कार्तिक पुजारी तुरंत अभिमन्यों से बोल पड़ते हैं घबराओ मत अभिमन्यों बेटा तुम जितना डरोगे उस काली शक्ती को उतनी ताकत मिलेगी यहां कमरे में कोई न कोई काली शक कार्तिक पुजारी नाटक के साथ कहते हैं मैं यहां पर तुम्हारे हाथों मरने ही तो आया हूँ और बिंदो बेटा मेरे सामने आ जाओ और मार लो मुझे अगले ही पल मंत्र पढ़ने की डरावनी आवाज सुनाई देने लग जाती है जिस तरफ से मंत्र बढ़ने की आवाज सुनाई दे रही थी कार्तिक पुजारी और अभिमन्यू उस तरफ अपने कदम बढ़ाने लग जाते हैं वो आवाज कहीं और से नहीं बलकि कमरे के कोने से सुनाई दे रही थी कोने के पास ये खिड़की है जिससे कमरे के अंदर हलकी हलकी चांद की रोशनी होने लग जाती है और कमरे की कुछ चीजे नजर आने लग जाती है जैसे फर्श पर फैले हुए काज के टुकडे, लिप्स्टिक, कंगी, बिंदी और चूडिया ऐसे ही कई प्रकार के श्रंगार के सामा अनफर्श पर फैले हुए थे कार्तिक पुजारी धीरे से अभिमन्यो से कहते हैं संभल कर चलना अभिमन्यो बेटा, जरा नीचे देख कर अभिमन्यो हां में अपना सिर हिलाते हुए कहता है जी पुजारी जी कार्तिक पुजारी कमरे के कोने की तरफ अपने कदम बढ़ाते हुए कहते हैं अभिमन्यो हां में अपना सिर हिलाते हुए कहता है जी पुजारी जी, कार्तिक पुजारी कमरे के कोनी की तरफ अपने कदम बढ़ाते हुए कहते हैं तो तुम यहाँ पर हो अरबिंदो, मुझसे इस तरह क्यों छुप रहे हो, मेरे सामने आओ फिर से डरावनी आवाज सुनाई देती है वापस चले जा पुजारी फिर से मंत्र पढ़नी की डरावनी आवाज सुनाई देने लग जाती है कार्तिक पुजारी इस मंत्र पर ध्यान नहीं देते हैं अपने कदम आगे बढ़ाते रहते हैं जब वो कमरे के कोने के पास पहुँचते हैं देखते हैं कि वहाँ पर एक अभी मन्यू की उम्रे का छोटा सा बच्चा बैठा हुआ है जो कोई और नहीं बलकि अर्बिंदो चैटर जीई है अर्बिंदो का सिर नीचे की तरफ था और घुटने मुड़े हुए थे जिस कारण उसका चैरा नजर नहीं आता है अर्बिंदो ये डराबनी आवालस में मंत्र बढ़ बढ़ाये जा रहा था इस वक्त भी वो मंत्र बढ़ बढ़ा रहा था कार्तिक पुझारी अर्बिंदो के पास जाते हुवे कहते हैं अर्बिंदो बिटा तुम यहाँ पर अंधेरे में क्यों बैठे हुए हो आओ बाहर, चलो मेरे साथ, बच्चों को अंधेरे में नहीं रहना चाहिए अर्बिंदो मंत्र ही बढ़ बढ़ाते रहता है, उसको देखकर अभी मन्यू डरने लग जाता है कार्थिक पुजारी अर्बिंदो से कहते हैं, अर्बिंदो बीटा, आओ मेरे पास आओ कार्थिक पुजारी अपने हाथ आगे बढ़ाने लग जाते हैं, जैसे ही वो अर्बिंदो को छूते हैं, अर्बिंदो अपना से रूपर कर लेता है जब कार्तिक पुचारी की नजर अर्बिंदो के चेहरे पर पढ़ती है तो उसका चेहरा देखकर वो डर के मारी कांप जाते हैं वो भी तुरंत अपने हाथ पीछे अटा लेते हैं उनकी आँखों में खौफ साफ नजर आने लग जाता है अब इमन्यो के हाथ पैर भी डर के मारी कांपने लग जाते हैं अर्बिंदो चेटर जी का हुलिया पूरी तरह बदला हुआ था लगी नहीं रहा था कि वो चेटर जी था अर्बिंदो ने अपनी आँख में धीर सारा काजा लगाया हुआ है जो फैल शुका था होटो पर लाल लिपस्टिक लगा कर रखी हुई है वो भी फैली हुई थी कानों में बूंदे माथी परबिंदी नाखुनों में नेल पॉलिश हाथों में चूडियां यहां तक कि अपने छोटे बालों से दो चोटी भी बांध कर रखी हुई है उसने अपने चेरे पर मेकप करके रखा हुआ है वो भी किसी लड़की की तरह पर उसकी आँखे डराब नि लग रही है कार्तिक पुजारी की नजर जो अर्बिंदो के कपड़ों पर जाती है तो वो देखते हैं कि अर्बिंदो ने सिर्फ लड़कियों की तरह मेकप ही करके नहीं रखा हुआ था यहां तक की लड़कियों की तरह लाल फ्रॉक भी पहन कर रखा है कार्तिक पुजारी और अभिमन्यू के तो समझी नहीं आता कि अर्बिंदो को हो क्या गया है उसने इस तरह अपना हुलिया क्यों बना कर रखा हुआ है कार्तिक पुजारी अर्बिंदो को एक टक देखते हुए हैरानी के साथ कहते है ये क्या हाल बना कर रखा है तुमने अर्बिंदो बेटा अपना? अर्बिंदो भारी आवास में कहता है यहां से चले जा पुजारी कार्थिक पुजारी मुस्कुराते उबे कहते हैं जाओंगा लेकिन तुम्हारे साथ अर्बिंदो बेटा तुम्हें लिये भी न मैं यहां से कैसे जा सकता हूँ इतना कहेकर कार्तिक पुजारी फिर अर्बिंदो को पकड़ने के लिए अपने हाथ आगे बढ़ाने लग जाते है जैसे कार्थिक पुजारी अर्बिंदो को छूते हैं अर्बिंदो अपना हाथ आगे बढ़ाता है और कार्थिक पुजारी का गला पकड़ कर दबाने लग जाता है अर्बिंदो कार्थिक पुजारी का गला दबाते हुए कहता है कार्थिक पुजारी दर्द से करा होते हैं अभिमन्यू उसी वक्त अपने कदम आगे बढ़ाता है और अर्बिंदो चैटल जी की पकड़ से कार्थिक पुजारी का गला चुड़ाने की कोशिश करने लग जाता है अर्बिन्दो के हाथ की पकड़ इतनी मस्बूत थी कि कार्टिक पुजारी और अभिमन्यू दोनों मिलकर भी अर्बिन्दो के हाथ नहीं छुड़ा पा रहे थे कार्टिक पुजारी अपना गला छुड़ाने की खोशिश करते हुए अर्बिन्दो से कहते है ये तुम क्या कर रहे औरबिंदो मेरा गला छोड़ो अरबिंदो कार्टिक पुजारी का गला दबाते हुए ही कहता है मार दूंगा, सबको मार दूंगा, मुझे मेरी दाइमा के पास जाने से रोकता है सबको मार दूंगा अभिमन्यों और कार्थिक पुजारी जैसे तैसे करके अर्विंदों से गला छोड़ाने में काम्याब हो जाते हैं जैसे अर्विंदों गला छोड़ता है उसे अभिमन्यों के हाथ का धक्का लगता है और वो वापस से कोने वाली दिवार से जाकर टकरा जाता है दिवार से टकराते हैं वो वापस से नीचे बैच जाता है वहां पर बैचते से यह अर्बिंदो फिर से डरावनी आवाज में वही मंत्र दोहर आने लग जाता है जो पहली दोहर आ रहा था पर इस बार कार्तिक पुजारी का उस मंत्र पर ध्यान चले जाता है और वो उस मंत्र को गौर से सुनने लग जाते है उस मंत्र को सुनते ही कार्तिक पुजारी को कुछ याद आता है और वो तुरंत अभी मन्यू से कहते है यहां से चलो अभी मन्यू बेटा अब हमें यहाँ पर नहीं रुखना चाहिए अभी मन्यू अर्बिंदो चेटर जी की हालत देखते हुए कहता है पर गुरु जी, अर्बिंदो, हम उसे ऐसे कैसे छोड़ सकते हैं उसे हमारी जरूरत है कार्थिक पुजारी कहते है इस वक्त उसे अपने हाल पर छोड़ दो अभी मन्यू बेटा हम उसे बाद में बचा लेंगे पर इस वक्त हमारा यहां से बाहर जाना बहुत जरूरी है वरना समस्या और जादा बढ़ जाएगी इतना कहकर कार्थिक पुजारी अभी मन्यू का हाथ पगड़ते है और उसे लेकर कमरे से बाहर निकल जाते है जैसे ही कार्थिक पुजारी अभी मन्यू को लेकर कमरे से बाहर आते है वो खुद सबसे पहले दरवाजे को बंद कर देते है दर्वाजे पर ही सरस खड़ा हुआ था जो उन दोनों के ही बाहर आने का इंतजार कर रहा था चिल्ला चूट की आवाज सुनकर सरस की पत्नी मदुमिता भी वहाँ पर आ गई थी कार्तिक पुजारी और अभिमन्यू दोनों ही पसीने से लटपत थे कार्तिक पुजारी और अभिमन्यू के हालत देखकर सरस और मदुमिता दोनों ही घबरा गए थे सरस बौकलाहट के साथ कार्तिक पुजारी से पूछ परता है आप ठीक तो है ना पुजारी जी उस अर्बिंदों ने आपको कुछ किया तो नहीं न कार्तिक पुजारी सरस से कहते हैं मैं बिल्कुल ठीक हूँ सरस घबराने वाली कोई बात नहीं है मदुमिता तुरंद बोल पड़ती है मैं जानती हूँ उसने आप पर भी हमला किया होगा जिस तरह उसने हम दोनों पर किया था कार्तिक पुजारी कुछ सोचते हुए सरस से पूछते हैं अर्बिंदों ऐसा व्यवहार कब से कर रहा है सरस सरस कार्तिक पुजारी के सवाल का जवाब देते हुए कहता है पिछले एक हफ़ते से वो ऐसा ही व्यभार कर रहा है पुजारी जी तभी तो मैंने आपको यहाँ पर बुलाए है कार्तिक पुजारी फिर सरस से पूछ पढ़ते है उसने लड़कियों वाले कपड़े क्यों पहने हुए है और वो श्रिंगार इतना कहकर कार्तिक पुजारी खुदी चुप हो जाते है सरस को जवाब देता उससे पहले ही मधुमिता बोल पढ़ती है वही तो हमारे समझ नहीं आरा पुजारी जी कि अर्बिंदो लड़कियों जैसा क्यों कर रहा है आपको पता है उसने मेरे दोनों लड़कों को भी जबरदस्ती लड़कियों की तरह कपड़े पहना दिये थे उसी की वज़े से तो मुझे अपने बच्चों को अपने आप से दूर करना पड़ा उन्हें उनकी मौसी के पास भेशना पड़ा कार्तिक पुजारी फिर सरस से पूछ पड़ते है अर्बिंदो के साथ कुछ न कुछ तो जरूर हुआ है क्योंकि जब मैं उससे आखरी बार मिला था शोभां के देहांत के बाद तब वो ऐसा बिल्कुल नहीं था सरस कार्तिक पुजारी की बात में हामी भरते हुए कहता है आपने बिल्कुल सही कहा पुजारी जी अर्बिंदो एक बहुत ही अच्छा बच्चा था पर जब से वो लौट कर आये तब से पता नहीं उसे क्या हो गया है कार्तिक पुजारी सरस की बातों को नोटिस करते हुए तुरंत उससे पूछ पढ़ते है लौट कर आये हैं से क्या मतलब है तुमारा सरस सरस हिच की चाते हुबे कहता है वो 15 दिन पहले ही अर्बिंदो घर से भाग गया था पुजारी जी कार्तिक पुजारी है रानी के साथ पूछते हैं अर्बिंदो घर से भाग गया था पर क्यूँ